भारत माता की जय। घुसकर मारा, घुसकर। जश्न का माहौल पूरे भारत के अंदर। मैंने एक वीडियो बनाया था, मुझे बदला चाहिए, हम सबको बदला चाहिए था और बदला मिल गया है। 300 से ज़्यादा आतंकियों को Pakistan में घुसकर मारा, बहुत ही बड़ी बात है। India की तरफ से, हिंदुस्तान की तरफ से एक बढ़िया मैसेज जाएगा पूरे देश में, पूरे दुनिया में जाएगा कि India चुप नहीं बैठेगा। अगर कोई भी देश फिर से एक बार ऐसी गुस्ताखी करने की कोशिश करेगा, अगर Pakistan फिर से ऐसी गुस्ताखी करने की कोशिश करेगा तो उसे इससे भी ज़्यादा बुरा बदला मिलेगा। और Modi जी ने दो बार ऐसे आतंकी सर्जिकल स्ट्राइक करने के बाद ये साबित कर दिया है कि ये देश चुप बैठने वाला नहीं है। उरी हमले के बाद ये बालाकोट में जाकर जंगलों में घुसकर मारा उनके आतंकवादियों को। 300 से ज़्यादा आतंकवादी वहाँ पर मौजूद थे ऐसा बताया जा रहा है। और यहाँ ये आंकड़े और भी बढ़ बढ़ सकते हैं, हमें अब तक जानकारी नहीं मिली है, पर आगे जानकारी मिलेगी तो हम आपको अपडेट कर देंगे। सब्सक्राइब कर लीजिए। पुलवामा का बदला मिल चुका है India को, ये एक बहुत ही अच्छी बात है। और Modi जी की यहाँ पर विशेष तारीफ करनी चाहिए, क्योंकि उरी हमला जो हुआ था वहाँ पर भी पूरी रात भर जाग के Modi जी ने इन, इस ऑपरेशन को, उरी हमले को भी हैंडल किया था, जैसा कि उरी फिल्म के अंदर हमने देखा। और इस ऑपरेशन की भी बात करें तो प्रधानमंत्री जी रात को साढ़े तीन बजे तक जागे, पूरा, पूरे लोग सुरक्षित आए कि नहीं वापस ये भी देखा। मतलब Modi जी जैसा पंतप्रधान मिलना यहाँ पे काबिल ही नहीं है यार। Modi जी को, Modi जी को बहुत ही, मतलब क्या बोलूँ, मेरे पास शब्द कम पड़ रहे हैं इस टॉपिक के ऊपर, अभी <laughs> नहीं बोल सकता मैं, पर मैं बहुत खुश हूँ अंदर से। दोस्तों आपको बता दूँ, सिर्फ 21 मिनट के अंदर, 21 मिनट के अंदर 300 लोगों को, 300 आतंकवादियों को मार दिया है। भारत माता की जय बोलो, कमेंट बॉक्स में भारत माता की जय बोलो, हैशटैग भारत माता की जय। इस, इस टैग को हमें ट्रेंड में लाना चाहिए। और दोस्तों बदला मिल चुका है।